जो संशोधन करके डॉक्टरेट की पदवी पाने का जो प्रयत्न करते हैं, उसमें बहुत सारे कहते हैं कि 2004 तक इसमें 4000 से भी ज़्यादा संशोधन हो गए हैं हिंदी के छात्रों के द्वारा, शोधार्थियों के द्वारा। और अब तक 2004 के बाद तो कहते हैं कि काफ़ी लोग इस क्षेत्र में आए। ये पीएचडी क्या है, ये डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी क्या है, ये जानकारी दो पाँच सालों से तो हम तक पहुंची है और इसके लिए यूजीसी का बड़ी अहम भूमिका यूजीसी की रही है। उसने उसका महत्व भी बढ़ाया है और इसीलिए संशोधन के क्षेत्र में, शोधन के क्षेत्र में बहुत सारे छात्र पहले से जानकार होकर आगे आते हैं। एफवाई या फर्स्ट ईयर में जब दाखिल होते हैं तब से ही दिमाग में एक बात बैठी हुई होती है कि मुझे इसी क्षेत्र में आगे बढ़ना है और ये ये डिग्री तक पहुंचना है। तो ये 2004 के बाद तो इसका काफ़ी विकास हुआ है। तो ऐसा कहते हैं कि भाषा को लेकर भी संशोधन किया जाता है, साहित्य को लेकर भी संशोधन किया जाता है, शैली वैज्ञानिक संशोधन भी हम तक पहुंचा है, मनोवैज्ञानिक, क्योंकि प्रयोगवाद के बाद मनोवैज्ञानिक कहानियाँ भी हम तक पहुंची। मनोवैज्ञानिक कहानियाँ कहते हैं, मनोवैज्ञानिक उपन्यास आए और कवि, कविता में भी मनोवैज्ञानिक स्थितियाँ, मनुष्य व्यक्ति या उसकी गुत्थियों को, उसकी उसकी पीड़ा को और उसकी मनस्थितियों को अभिव्यक्त करने का सतत प्रयत्न हुआ है और उन पर संशोधन करने का भी और शोधन करने का भी प्रयत्न सतत हुआ है। एक बात और है, क्षेत्रीय शोध, क्षेत्र विशेष पर ध्यान देते हुए और उसको उसके रीति रिवाज, उसकी राजनीति, उसमें आपसी संबंध, उन उनकी समस्याएं, उन सभी को खोज कर ले आने का प्रयत्न क्षेत्रीय शोध में रहता है। खास करके आंचलिक उपन्यास जो आए हैं वो एक क्षेत्र विशेष को अभिव्यक्त करने का बड़ा प्रयत्न है। ऐसा हम देखते हैं कि ये एक विधा बनकर हमारे सामने एक उपन्यास आ गए और उपन्यासों में भी आंचलिक उपन्यास, तो क्षेत्रीय शोध शोध से उसका संबंध है। अब मुझे बात खास एक ये करनी है कि प्रकारों पर तो आपके सामने प्रकाश डाला, लेकिन ये प्रक्रिया क्या है, शोध में क्या महत्वपूर्ण होता है, छात्रों के लिए जानना जरूरी है कि शोधार्थी के कौन से लक्षण होते हैं और शोध में निर्देशक की क्या भूमिका है। आजकल कहते हैं अच्छे छात्रों का मिलना मुश्किल है। तो अच्छे छात्र क्या होते हैं, किन छात्रों को अच्छे छात्र कह सकते हैं? पीएचडी करने के लिए निकल पड़ते हैं बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोगों की इच्छा होती है कि मुझे डिग्री मिल जाए, लेकिन वो छात्र अच्छा है कि जो एक विषय का ज्ञान रखने का रखने की उत्सुकता रखता है। सिर्फ उत्सुकता रखने से काम नहीं चलता है, उसके लिए सतत प्रयत्न करता है, जिज्ञासा के साथ निकलता है, बहुत सारे लाइब्रेरियों में जाकर बहुत सारी किताबों को पकड़ता है हाथ में, और बड़ी सूझबूझ के साथ उसका अध्ययन करता है और सिर्फ अध्ययन ही नहीं करता है, उसकी टेक्निकों से भी परिचित होने का प्रयत्न करता है और उन टेक्निकों का, टेक्निकों से परिचित होकर ही सिर्फ काम पूरा नहीं हो जाता है, उन टेक्निकों को अपने अपने शोधन में उसका इस्तेमाल करता है। ऐसा शोधार्थी मिलना मुश्किल है, लेकिन ऐसा कहे कि हम ऐसे शोधार्थी नहीं हो सकते, ये बात गलत है कि हम ऐसे शोधार्थी हो सकते हैं कि जो सतत जिज्ञासा रखता है, क्योंकि जो जो निर्देशक है, जो जो गाइड है, उसको भी काम करने के लिए उकसाता है शोधार्थी, क्योंकि उसकी इच्छा शक्ति इतनी बलवती होती है। बार बार फ़ोन करता है, बार बार उनसे मिलता है, बार बार नए प्रश्नों को लेकर उनसे चर्चा करता है और फिर भी उनको मुक्त रखता है। ये ये शोधार्थी का बड़ा अच्छा लक्षण है। शोधार्थी आजकल एक बड़ा बड़ा रोग, यानी डॉक्टरेट पाने के लिए आदमी कभी कभार हद से गिरता है और कॉपी पेस्ट अंग्रेजी में ये बहुत कुछ हो रहा है। बहुत सारे कहलाने वाले विद्वान कॉपी पेस्ट करके वो पीएचडी भी हो गए हैं। ऐसा कहते हुए ये बड़ा दुख होता है कि ये ये विद्वत्ता को पाना, दर्शनाचार्य तक पहुंचना और दर्शनाचार्य की उपाधि प्राप्त करने के बाद दर्शन के नाम पर शून्य का होना बड़ा आश्चर्यचकित करने वाला ये सवाल है। इसलिए शोधार्थी को ये ख्याल रखना है। छात्र जब शोधार्थी बनता है तो उसको ये ख्याल रखना है कि मुझे ऐसे मेरे मेरे ऊपर ऐसी जिम्मेवारी है इस संसार की, इस समाज की, कि जिस जिस विषय को मैं खोलने जा रहा हूँ, जिस विषय पर संशोधन करने जा रहा हूँ, उसमें मेरे पास पूरी तटस्थता और पूरी निष्ठा होनी चाहिए। निर्देशक से मैं कैसे सहायता ले सकता हूँ? निर्देशक की भी उसमें अहम भूमिका है। जिस विषय की जानकारी नहीं है या जिस विषय में मैं हमारी हम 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 उन, उनमें गाइड नहीं कर सकते हैं, ऐसे विषय को दिया जाता है कभी कभार। और बड़े अच्छे निर्देशक भी है कि जानकारी नहीं है तो उसमें जानकारी पा लेते हैं और फिर उनको गाइड करते हैं, उनको मार्गदर्शन देते हैं। ऐसे विद्वान, बहुत सारे विद्वान इस सृष्टि में है। तो ये ये बहुत अच्छी बात है। निर्देशक की भूमिका यही है कि उनको एक एक गाइड के तौर पर उनको, क्योंकि टेक्निकों, टेक्निक ही बता सकता है, क्योंकि संशोधन करना तो छात्र को है, संशोधन करना तो शोधार्थी को है, निर्देशक को संशोधन नहीं करना है, वो तो टेक्निकों से परिचित है, परिणाम स्वरूप उन टेक्निकों के जरिए उनका मार्ग उनका मार्गदर्शित करता है और मार्गदर्शन करता है और शोधार्थी उस राह पर आगे बढ़ता है। फिर एक महत्वपूर्ण पहलू ये आता है कि चलो शोधार्थी ने अपनी सारी शक्तियों को प्रस्तुत करने का ठेका ले लिया और आगे बढ़ने लगा, तो फिर एक एक महत्वपूर्ण बात आती है कि विषय का चयन।
विषय का चयन कैसे किया जाए, किन बातों को ध्यान में रखते हुए विषय हम पाए। तभी तो पूछा जाता है कि भी आपको रुचि क्या है, आप किसमें रुचि रखते हैं, कविता, नाटक, उपन्यास, कहानी, निबंध, किसी विधा में रुचि लेते हैं, या दो साहित्यकारों में, या दो युगों में, या एक युग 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 के क्षेत्रीय तत्वों तक आपको किसमें रुचि है। रुचि के विषय को चुनकर और फिर आ, उसको आ, ले जाना पड़ता है यूनिवर्सिटी तक। और यूनिवर्सिटी की भी उसमें अहम भूमिका है कि उसमें भी उसकी क्षमता है या नहीं है, उसकी जांच पड़ताल की जाती है। और फिर यदि मान लो कि उसकी क्षमता उसमें दिखाई देती है और निर्देशक ने भी सुझाव दे दिया है, तो फिर आ, उन उनको आ, उनके बारे में, यानी आजकल तो कहते हैं कि रिटर्न टेस्ट भी हो गया है, टेस्ट के द्वारा भी ये परीक्षा, और फिर कहते हैं मौखिक टेस्ट भी होता है, और फिर उन, उनका काम शुरू होता है। एक सिनोप्सिस रखनी होती है जिसे जिसे रूपरेखा कहते हैं। सारे आ, सारे थीसिस को या जो महाशोध प्रबंध है उसको रखना है तो उसका पूरा प्रारूप कहते हैं कि मनुष्य जो इच्छा रखता है या मनुष्य जहाँ पहुँचना चाहता है वो पहले उसकी कल्पना में आ जाता है, कल्पना में साकार हो जाता है। तो ये जो कल्पना में साकार हुआ है, यानी उस विषय का जो परिज्ञान पाने का हमने प्रयत्न किया है, हम उसमें क्या करना चाहते हैं उसकी पूरी रूपरेखा पहले रखनी होती है। इसका मतलब ये नहीं है कि रूपरेखा को रखना यानी उसी ही अर्थ में आगे बढ़ना, क्योंकि संशोधन करने से पहले हम शोधन को प्रस्तुत नहीं कर पाते, हमारे निष्कर्षों को नहीं रख पाते हैं। निष्कर्ष तो उस राह पर चलने के बाद आते, लेकिन हमारी हमारी जो परिकल्पना है उस परिकल्पना को या हम कैसे संशोधन करना चाहते हैं उसकी रूपरेखा को, जिसको सिनोप्सिस कहते हैं, और, और वो उस उस रूपरेखा को रखना होता है। फिर काम शुरू होता है। उसमें कहते हैं कि तथ्यों का संकलन, फिर एक स्टेज आता है कि तथ्यों को संकलित करना, सामग्री को संकलित करना। अब सामग्री कहाँ से प्राप्त करना, उसके लिए लाइब्रेरी जाना होता है, अलग अलग संस्थाओं का संपर्क करना होता है, और जिस विषय को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं तो उस विषय में निष्णात कौन कौन है इस इस देश में, इस संसार में, उन निष्णातों से निष्णातों से संपर्क करना होता है, उनसे जानकारी पानी होती है, पत्र पत्रिकाओं से सरोकार रखना होता है। पुस्तकालय तो अहम भूमिका लिए हुई है इसके लिए, क्योंकि इस सृष्टि को संजो कर रखने का प्रयत्न, इस सृष्टि के सारे ज्ञान को एक ही जगह पर संग्रहित करने का प्रयत्न पुस्तकालयों ने किया है।
लाइब्रेरी ने किया है। और उन सारी जगहों से साहित्य को या विचारों को हमने, हमें जो विचार चाहिए या जिस विषय को लेकर चलो, उस विषय से मिलने वाली जो जो सामग्री, एक विचार से संपर्क रखने वाले जो विचार है, उन सारे विचारों पर जो जो सामग्रियाँ मिलती है उनको इकट्ठी किया जाए, या तो उसको जेरोक्स कॉपी करके उसको रखा जाए, और जेरोक्स रखते समय कहाँ से वो सामग्री आपको मिली है उस, उसके ऊपर उसकी नोंद भी कर दी जाए, जिससे फिर क्या होता है कि संदर्भ ग्रंथ सूची बनाते समय ये प्रश्न खड़ा ना हो, क्योंकि कहीं से हमने उद्धरण तो ले लिया और उद्धरण ले लिया, फिर पता नहीं है कि भाई कौन सी किताब थी और वो किताब तो वापस लाइब्रेरी तक पहुंच गई हो, और फिर आप लाइब्रेरी में जाओ तो वह किताब किसी और के पास चली गई हो, तो बहुत सारी मुश्किलातें खड़ी हो सकती है। तो इसीलिए जो भी, जहाँ से जो भी विचार मिलता है, जहाँ से जो भी बात मिलती है, उसके ऊपर उसका पूरा निर्देश हमें कर देना है। इस प्रकार सामग्री को एक बार इकट्ठा कर लेना है और फिर उसका, आ, उसका विभाजन करना है। हमने पहले तो ऐसे विभाजन को दिखाई दिया है क्योंकि रूपरेखा जो दी है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उन्हीं का अनुसरण करते हुए हमें चलना है, क्योंकि हम इस राह पर आगे बढ़ेंगे तो बहुत सारे बहुत सारे रास्ते खुलते जाएंगे। हमारा पहला विचार है वो बदल जाता है। किसी कहानीकार को देखना, कहानी लिखना शुरू करता है तब उसके मन में विचार कुछ अलग होता है, और अंतिम कहानी के अंतिम पहलू तक पहुंचता है तो पूरा विचार ही बदल जाता है, समस्या ही बदल जाती है। अब मैथिली शरण गुप्त ने नहुष नामक जो जो खंड काव्य लिखा, उसके बारे में आप आप जानते हैं कि उन्होंने इंद्राणी नाम से काव्य लिखना शुरू किया था और पूरा होते होते तो नहुष प्रधान हो गया, और ऐसा लगता है इंद्राणी तो शची तो गौण हो गई, महत्व बन महत्वपूर्ण बन गया नहुष। और नहुष में भी मनुष्य की वो वृत्ति आ जाती है, कैसे उपजुप करता हुआ मनुष्य अपनी शक्ति का प्रयोग करता हुआ मन, यानी राक्षसत्व से मनुष्य बना और मनुष्य से देवत्व तक ऊपर उठता है, और उसमें पड़ा हुआ वो राक्षसत्व उसको कैसे गिराता है। और अंत में उन्होंने उन्होंने अपनी भूमिका में इसका स्वीकार भी किया है कि आ, ये इंद्राणी नाम से काव्य लिखना प्रारंभ, इंद्राणी की जो स्थिति है उसको अभिव्यक्त करना चाहा था, लेकिन वो अभिव्यक्त न होकर हो गया नहुष, और नहुष में पड़ा हुआ वो मानवीय यथार्थ हमारे सामने आ गया। तो ऐसा होता है कि उन सामग्री को विभाजित करते हुए हमें फिर उसमें काम आगे बढ़ाना होता है। उसमें सतत निर्देशक से संपर्क बनाकर हम जिस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं उसमें सुझाव लेना परम आवश्यक है। उससे लाभ ये होता है कि निर्देशक को भी शोधार्थी के प्रति रुचि बनती है। उतना ही नहीं है, उसको भी, उसकी भी जिम्मेवारी बनती है कि मुझे इस विषय में उनको मार्गदर्शित करना है, मार्गदर्शन देना है, तो मुझे इस विषय की जानकारी भी प्राप्त करनी होगी। तो बार बार वो भी इस विषय को और अधिक जानकारी प्राप्त करने का प्रयत्न करते हैं।
तो विषय की सामग्री को इकट्ठा करना और फिर उसको रखना और उसके लिए जहाँ जहाँ जो जो आवश्यकता है, जहाँ इस विचार को जानने समझने के लिए जो ज़रूरी बनता है, वो उन विद्वानों को मिलकर और इन किताबों से संपर्क बनाकर करना पड़ता है। उसमें भी खास करके कहते हैं कि कहीं भी कुछ बातें रखने जा रहे हैं, ऐसे समय हम अपनी बात को ठोस या प्रमाणित करने के लिए, उसको सत्य सिद्ध करने के लिए उस पर जो जो विवेचकों के उद्धरण देते हैं, जो विद्वानों की बात वहाँ पर रखते हैं, उन विद्वानों के स्टैंडर्ड को भी देखा जाता है। क्योंकि हमारे ही जैसे संशोधक बस विचार आया और उस रखा और उन्हीं में से हमने उद्धरण लेकर अपनी बात को पुष्ट करने का प्रयत्न किया तो वो पुष्टि नहीं हो पाएगी। इसलिए मान लो कहते हैं कि हिंदी साहित्य में कहीं कुछ संशोधन कर रहे हैं तो हिंदी के आलोचकों में रा, रामचंद्र शुक्ल जी है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी है, नामवर सिंह है, ये नंद दुलारे वाजपेयी है, ये ऐसे ऐसे विद्वान यानी विद्यानिवास मिश्र जी है, प्रभाकर जी हैं, ऐसे विद्वानों के अज्ञेय जी हैं, ऐसे विद्वत जन जिन्होंने ये सिद्ध कर दिया इस संसार में कि मेरी बात का कुछ मूल्य है, मेरे विचार का कुछ मूल्य है। ऐसे विद्वानों के विचारों को टंकित करते हुए हम अपनी बात की पुष्टि कर सकते हैं। मान लो कि हमारा जो थीसिस है, महाशोध प्रबंध है जो, वो हमारा लिखा जा चुका है, उसमें उद्धरणों का बड़ा महत्व है। उद्धरणों को कहीं विद्वानों के विचारों को रखते समय हमें ख्याल ये रखना है, अपना जो विचार नहीं है वो विचार अपना नहीं है, जिस विद्वान का है उसका उल्लेख पाद टिप्पण के रूप में देना परम आवश्यक है। आप ऐसा कतई न करें कि कहीं से उधार लिया हुआ विचार हम अपना न कहे। मान लो कि सीधे हमने दो चार लाइनें उठाकर ले ली है तो उसको इन्वर्टेड कॉमा में रखते हैं, लेकिन मान लो कहीं से किसी का विचार सिर्फ ले लिया है और हम अपनी भाषा में उसको रखने जा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में उस उसको नंबर देकर नीचे पाठ टिप्पण दे देना जरूरी है, कॉमा में रखने की जरूरत नहीं है। इससे पढ़ने वाले को, हमारे हमारे शोध को देखने वाले को पता चले कि इस विचार को यहाँ से लिया है, क्योंकि ये ये विचार हमारा भी है, लेकिन एक विद्वान के विचार को हमारा हमारे विचार से जोड़ने का ये बड़ा बड़ा अच्छा प्रयत्न है। पाद टिप्पण दिखाकर, पाद टिप्पण में पहले जो कृति है, कृतिकार का नाम रहता है, कृतिकार के नाम, कृति का बाद कृति का नाम रहता है, और फिर कहते हैं संस्करण आदि का उल्लेख करते हुए अंत में पृष्ठ अंत में पृष्ठ संख्या दिखानी होती है। फिर <clears throat> उसको ले जाना होता है टंकन तक, तैयार हुआ उस थीसिस को टंकित करना है, तो ऐसे समय में हमें उसके अंतिम और प्रारूप आदि पर भी ध्यान रखना होता है। भूमिका रखनी होती है, उसमें निर्देश करना होता है कि जिन जिन जो जो लोग हमें उपयोगी हुए हैं, हम कौन से विचार को रखना चाहते हैं वो तो आ ही जाता है। और पहली बात तो ये हमें कहाँ से प्रेरणा मिली, फिर कहते हैं कि हम इसमें क्या कर, कर हमने क्या करना चाहा है, और फिर अंत में बताना है कि कौन कौन लोग हमें उपयोगी हुए हैं।
किन किन लोगों ने हमें इसमें सहायता की है और ये थीसिस हम हम रख पाए हैं। तो ऐसा हमारा विचार, यानी इतने हम सरल और सहज तो होने ही चाहिए कि हमारे पास ये तटस्थता हो कि हमें जो जो उपयोगी होने वाले लोग हैं, जो जिन जिन लाइब्रेरियों ने हमें सहायता की है, जो जो विद्वान, क्योंकि सारे लोगों का उल्लेख करना मुश्किल है। ऐसे समय में एक लाइन में भी बहुत कुछ हम कह सकते हैं कि हम हम उनका ऋण स्वीकार कर सकते हैं। अंत में संदर्भ ग्रंथ सूची जो रखनी होती है, उसमें दो तीन प्रकार अलग अलग विभाग में भी हम उसको रख सकते हैं कि भाई आलोच्य ग्रंथ, आलोचना ग्रंथ, संदर्भ ग्रंथ, पत्र पत्रिकाएँ, क्योंकि पत्र पत्रिकाओं से भी एक नए युग को समझने के लिए नए युग पर दर्शन में मिलता है तो उसका आधार भी हम ले लेते हैं, या किसी से साक्षात्कार किया हुआ हो तो उसको भी हमें रखना होता है। तो अब आपको संक्षेप में शोध प्रविधि, शोध का अर्थ, शोध का विकास, उसकी उसकी पद्धतियाँ, उसके प्रकार और शोध की पूरी प्रक्रिया को आप आप तक पहुँचाने का आ, हमने प्रयत्न किया है। आ, तो आ, ये प्रयत्न हमारा आपको आगे शोध के लिए बड़ा उपयोगी होगा। आ, यदि आपको ये उपयोगी होता है तो हमें बड़ी खुशी होगी और आज इस अवसर पर आपके सामने उपस्थित होने का मौका मिला है। आ, बड़ी खुशी है। नमस्कार।